हेलो फ्रेंड कैसे आप सब मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आज मैं चावमीन बना रही हूँ वो भी मैदे की नहीं सूजी की सेवह होती है ना ये पतली वाली छोटी छोटी इसको पहले बॉयल कर देंगे इस पर बटला चला दिया है इसमें पानी डाल देंगे एक डेड़ गिलास पानी में नमक डाल देंगे इसको ढग देंगे पानी बॉयल होने देंगे पानी बॉयल हो रहा है अब इसमें ये सेवह को डाल देंगे एक चमच ऑईल डाल देंगे इससे क्या होता है कि समय एक दूसरे में चिपकती नहीं है गैस की फ्लेम को लो कर देंगे इसको आधा ढखेंगे पुरा ढखने से फिर वो बाहार आने लगेगा पानी अब बीच बीच में चेक करते रहेंगे अब बीच में चेक करेंगे गली की नहीं अभी नहीं गली है अभी कच्छी लग रही है तोई अब यह गल गई है इसको चाम देंगे इसको चन्मी में चाम देंगे और इसको उपर से थोड़ा ठंड़ा पाने डाल देंगे इसे ही आपस में चितके ने इस तरह से अब मैं चामीन बना रही हूं गैस पे कड़ाई चड़ा दिये थोड़ा सा ओयल डालेंगे और गरम हो गया है यह तीन-चार कर्ली लैसन को पतली-पतली कट कर देंगे अब यह तरी मिच्छी इसको थोड़े सॉटे कर देंगे ज्यादा नहीं हल्का सा अ प्याज होगी है इसमें और फटला कट कर दिये इसको डाल लेंगे प्याज को भी फलका सा शौटे कर देंगे जा नहीं जंड़ के प्याज हो गया, इसमें गाज़र है, इसको भी ताहतला कट कर दिए, इसको डाल दिया इसको भी सोटे कर दिया ये शुम्ला मिर्षि है, इसको भी डाल दिया इसको भी थोड़ा साथ करेंगे, जादा ने है सेवाई को भी मैंने एक प्लेट में डाल के फैला दिया है मसाले हो गए अब इसमें नमक डाल देंगे थोड़ा सा नमक डाल दिया पर काली मिच्छी इसको भी मिच्स कर देंगे तो जादा लाने करना है यह थोड़ी क्रंची रहेगी सब्जियां अब मैं इसमें सॉसेस डाल लें सोया सॉस यह चिली सॉस यह टमाटो सॉस इन सब को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे यह खाने में बिल्कुल चाम्मीन की तरह लगे इसको डाल देंगे इसको भी मिक्स कर देंगे इसके साथ देखिए चाम्मीन मिक्स हो गई बिल्कुल नहीं लगेगी कि यह चाम्मीन नहीं है खाने में बिल्कुल टेस्ट वैसे ही आएगी चाम्मीन की तरह बच्चे भी खुश हो जाएंगे खाके अब इसको सर्व करिए देखिए चाम्मीन बन गई कि अच्छी लग रही है खाने में भी बहुत पेस्टी लगती है और यह हामफुल भी नहीं है मैं देखी नहीं है सूजी की है आप भी बनाएए खाएए और कॉमेंट्स करके मेरे को जरूर बताएएगा कैसी लगे मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद